Gk WithPrins YouTube channel में आपका स्वागत है। हेलो दोस्तों, आज हम सामान्य विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं और यह प्रश्न सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे भी जाते हैं। जैसे आरआरसी में यह प्रश्न पूछे गए हैं एवं ग्रुप डी में भी पूछे गए हैं यह प्रश्न। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देरी न करते हुए आज का हमारा पहला प्रश्न। आज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में सबसे व्यस्त मानव अंग कौन सा है? निम्नलिखित में सबसे व्यस्त यानी शरीर का जो सबसे व्यस्त अंग होता है, मनुष्य के शरीर का जो सबसे व्यस्त अंग होता है वह कौन सा अंग होता है? तो ऑप्शन जान लेते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर ए है जिगर, ऑप्शन बी है हृदय यानी हार्ट, ऑप्शन बी है नाक एवं ऑप्शन सी है नाक एवं ऑप्शन नंबर डी है गुर्दा। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी हृदय यानी हार्ट। हार्ट जो है यह जो है मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग है हृदय। हृदय जो है यह शरीर के का सबसे व्यस्त अंग है, जिसका जो कार्य होता है श्वसन करना होता है, श्वसन क्रिया को जो नियंत्रित करना होता है। अगला प्रश्न है, रुधिर के आर एच घटक की खोज निम्न में से किस पशु के संदर्भ के आधार पर हुई है? रुधिर के आर एच घटक की खोज निम्न में से किस पशु के संदर्भ के आहार आधार पर हुई है? तो ऑप्शन जान लेते हैं। हमारा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है पक्षी, ऑप्शन बी है बिल्ली, ऑप्शन सी है कुत्ता एवं ऑप्शन नंबर डी है बंदर। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी सही है, ऑप्शन नंबर डी बंदर सही है। रुधिर के आर एच घटक की खोज निम्न में से किस पशु के संदर्भ के आधार पर हुई है? तो यह रुधिर के आर एच घटक की खोज जो है यह बंदर के बंदर जो है इसके संदर्भ के आधार पर हुई है रुधिर के आर एच की खोज। अगला प्रश्न और महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, हीमोग्लोबिन जिसको हम रक्त भी बोलते हैं, तो हीमोग्लोबिन में कौन सा धातु पाया जाता है? हीमोग्लोबिन में कौन सा धातु पाया जाता है? यह प्रश्न आरआरसी में पूछा गया है। तो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है लोहा, ऑप्शन बी है कैल्शियम, ऑप्शन सी है जस्ता एवं ऑप्शन नंबर डी है मैग्नीशियम। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए लोहा। हीमोग्लोबिन में कौन सा धातु पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है। हीमोग्लोबिन में जो है कौन सा धातु पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन में लोहा पाया जाता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, दांत और अस्थि को मजबूत बनाने वाली धातु है। दांत और अस्थि को मजबूत बनाने वाली धातु है। तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है कैल्शियम, ऑप्शन बी है जस्ता, ऑप्शन सी है मैग्नीशियम एवं ऑप्शन नंबर डी है लोहा। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए कैल्शियम, इसका सही ऑप्शन है। दांत और अस्थि को मजबूत बनाने वाली धातु है तो यह है कैल्शियम। कैल्शियम जो है धातु और अस्थि को मजबूत बनाने वाली धातु है कैल्शियम।
अगला प्रश्न है दोस्तों, मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण की खोज किसने की? मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण की खोज किसने की? तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है जो जोनो जोनोन ईसेल्स, ऑप्शन बी है एडवर्ड जेनर, ऑप्शन सी है विलियम हार्वे एवं ऑप्शन नंबर डी है जोसेफ लिस्टर। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number C William Harvey. William Harvey ये जो है मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण की खोज के लिए जो है की थी जो है विलियम हार्वे ने जो है मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण यानी रक्त परिसंचरण की खोज की थी विलियम हार्वे ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी सामान्य पुरुष में प्रति मिनट औसत हृदय स्पंदन है, यानी कोई सामान्य पुरुष है जैसे आप या हम, तो उसमें जो है प्रति मिनट औसत हृदय स्पंदन है। ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सत्तर, ऑप्शन बी है पचास, ऑप्शन सी है सौ एवं ऑप्शन नंबर डी है अस्सी यानी एट्टी। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सत्तर, यानी किसी जो सामान्य पुरुष है उसका जो यानी प्रति मिनट जो हृदय स्पंदन करता है तो वह सेवेंटी बार यानी हृदय जो है वह सेवेंटी बार धड़कता है, यानी सामान्य मनुष्य का सेवेंटी बार जो है हृदय धड़कता है। लेकिन जो शिशुओं को अगर हम बात कर ले यानी छोटे बच्चों की जो शिशु होते हैं तो उनका लगभग एटी फोर हो जाता है या इससे भी ऊपर हो जाता है, एटी फोर से ऊपर ही होता है। जो शिशु है उनका जो हृदय स्पंदन है वो एटी फोर से ही ज़्यादा ही होता है, कम नहीं होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से क्या प्राणी कोशिका का घटक नहीं है? निम्नलिखित में से क्या प्राणी कोशिका का घटक नहीं है? तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन बी है न्यूट्रॉन, ऑप्शन सी है लाइसोसोम एवं ऑप्शन नंबर डी है राइबोसोम। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी सही है न्यूट्रॉन। निम्नलिखित में से क्या प्राणी कोशिका का घटक नहीं है? तो न्यूरॉन जो है यह प्राणी कोशिका का घटक नहीं है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात दोस्तों यह है कि माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम एवं राइबोसोम यह जो तीनों है यह प्राणी कोशिका के घटक हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम एवं राइबोसोम यह जो तीनों है यह जो है प्राणी कोशिका के घटक हैं। लेकिन ध्यान देने योग्य बात यह है कि इम्पोर्टेंट जो है यह है न्यूट्रॉन। निम्नलिखित में से क्या जो प्राणी कोशिका है इसका घटक नहीं है? तो न्यूट्रॉन जो है यह प्राणी कोशिका का घटक नहीं है दोस्तों। न्यूट्रॉन जो है यह प्राणी कोशिका का घटक नहीं है। अगला प्रश्न है, लाल रुधिर कोशिकाएं में नष्ट हो जाती हैं। लाल रुधिर कोशिकाएं में क्या नष्ट हो जाती है, यानी यहाँ पर जो है क्या भरना है, लाल रुधिर कोशिकाओं में क्या नष्ट हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि ये सभी प्रश्न जितने भी हम प्रश्न बता रहे हैं और यह हम पार्ट वन में भी जितने प्रश्न बताए हैं, यानी आरआरसी से संबंधित जो हैं, यह पूछे ही गए हैं एवं अन्य भी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं, जो लेकिन जो लेटेस्ट अपडेट है, यह आरआरसी में ही प्रश्न पूछे गए हैं, काफ़ी प्रश्न पूछे गए हैं। तो ऑप्शन हमारा प्रश्न है, लाल रुधिर कोशिकाओं में नष्ट हो जाती है तो क्या नष्ट हो जाती है, यह हम जान लेते हैं। ऑप्शन हमारा ऑप्शन नंबर ए है गुर्दे, ऑप्शन बी है पेट, ऑप्शन सी है यकृत एवं ऑप्शन नंबर डी है प्लीहा यानी स्प्लीन। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी स्प्लीन यानी प्लीहा। लाल रुधिर कोशिकाओं कोशिकाएं प्लीहा में नष्ट हो जाती हैं। जो लाल रुधिर कोशिकाएं हैं यह जो है प्लीहा में नष्ट हो जाती हैं। लाल रुधिर कोशिकाएं जिनको हम बोलते हैं आरबीसी, दोस्तों भी बोलते हैं आरबीसी इंग्लिश में जो है होता है आरबीसी यानी रेड जो है ब्लड लिस्ट होता है, आरबीसी यानी रेड ब्लड सर्कल होता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की लाल रुधिर कोशिकाओं की आयु दिनों की होती है, यानी कितने दिनों की होती है? मानव शरीर की लाल रुधिर कोशिकाओं की जो आयु होती है यह कितने दिनों की होती है? तो ऑप्शन दोस्तों हमारा है ऑप्शन नंबर ए है साठ, ऑप्शन बी है दो सौ पैंसठ, ऑप्शन सी है एक सौ नब्बे एवं ऑप्शन नंबर डी है एक सौ बीस। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी सही है एक सौ बीस। मानव ला मानव शरीर की लाल रुधिर कोशिकाओं, दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि जो आरबीसी आरबीसी हम सुनते हैं वह यही है, लाल रुधिर कोशिकाएं, यह जो है आरबीसी ही हैं। लाल रुधिर कोशिकाओं को आरबीसी ब्लड ग्रुप ही कहा जाता है। तो मानव शरीर की लाल रुधिर कोशिकाओं की आयु जो है कितने दिनों की होती है? तो यह 120 दिनों की होती है। 120 डेज की जो है मानव शरीर की लाल रुधिर कोशिकाओं की जो आयु होती है 120 दिन होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस रुधिर समूह के व्यक्ति सर्वदाता कहलाते हैं? किस रुधिर समूह के व्यक्ति सर्वदाता सर्वात्रिक कह, दाता कहलाते हैं? किस रुधिर समूह के व्यक्ति जो है सर्वात्रिक दाता कहलाते हैं? यानी यह जो है सर्वात्रिक दाता का दो, दोस्तों मतलब यह है कि यह किसी भी ब्लड ग्रुप या ए बी हो या बी हो या ए हो, किसी भी ब्लड ग्रुप को यह जो है और यानी खून जो यानी ब्लड जो है यह दे सकते हैं, यानी ब्लड जो है यह उनको जो है दे सकते हैं। तो ऑप्शन हमारा ऑप्शन नंबर ए है ए बी, ऑप्शन बी है बी, ऑप्शन सी है ए एवं ऑप्शन नंबर डी है ओ। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी ओ। किस रुधिर समूह के व्यक्ति सर्वदाता सर्वात्रिक दाता कहलाते हैं या सर्वदाता भी कहलाते हैं? तो ओ समूह के जो लोग होते हैं यानी ओ समूह के जो व्यक्ति होते हैं वह जो है सर्वदाता होते हैं, यानी यह किसी भी ब्लड किसी भी यानी जो ओ वाले जो व्यक्ति होते हैं, ओ ब्लड ग्रुप वाले, वह किसी को भी ऑयल दे सकते हैं, यानी जो खून है यह दे सकते हैं, यानी वो ए बी को भी दे सकते हैं, बी को भी दे सकते हैं और ए को भी दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि ए बी जो है, ए बी यह है सर्वग्राही रक्त ग्रुप, यानी ओ तो हमारा सर्वदाता हो गया, लेकिन यहाँ पर ए बी जो है यह हमारा सर्वग्राही हो गया, यानी ए बी जो है यह किसी से भी रक्त ले सकता है। ए बी जो है यह किसी से भी रक्त ले सकता है, यानी वो ए बी से भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है, ए से भी ले सकता है एवं ओ से भी ले सकता है। लेकिन जो बी है यह केवल बी से रक्त ग्रुप ले सक, रक्त ले सकता है और ए जो है यह केवल ए से ही जो है ए वाले व्यक्ति से ही रक्त ले सकता है, लेकिन ओ सबको रक्त दे सकता है। यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है कि ओ जो है सबसे रक्त ले सकता, सबको रक्त दे सकता है, ओ जो है यह सबको रक्त दे सकता है लेकिन ले नहीं सकता दोस्तों। ओ वाले व्यक्ति सबको रक्त दे सकते हैं, यानी सबको रक्त जो है यह दे सकते हैं, लेकिन किसी से भी रक्त नहीं ले सकते, सिर्फ ओ से ही रक्त ले सकते हैं। एवं ए बी जो है यह सबसे सबको रक्त यानी सबसे रक्त ले सकता है। ए बी जो है, ए बी ग्रुप वाले जो लोग होते हैं यह सबसे रक्त ले सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर यह प्रश्न महत्वपूर्ण काफ़ी था। अगला प्रश्न है, मानव हृदय का वजन लगभग कितना होता है? मानव हृदय का जो वजन होता है यह लगभग कितना होता है? तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है तीन सौ ग्राम, ऑप्शन बी है एक सौ चालीस ग्राम, ऑप्शन सी है पचास ग्राम से एक किलोग्राम तक एवं ऑप्शन नंबर डी है एक सौ वन पॉइंट फाइव किलोग्राम से दो किलोग्राम तक। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सही है तीन सौ ग्राम। मानव हृदय का जो मानव हार्ट होता है, मानव हार्ट, तो उसका वजन जो होता है वह लगभग यानी जो ऑलमोस्ट होता है वह तीन सौ ग्राम ही होता है। मनुष्य के जो शरीर का जो हृदय का जो वजन होता है, मनुष्य के शरीर के हृदय का जो वजन होता है वह लगभग एक तीन सौ ग्राम होता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारा अगला और लास्ट प्रश्न है, लाल रुधिर कोशिकाएं, लाल रुधिर कोशिकाएं यानी आरबीसी की बात हो रही है यहाँ पर। लाल रुधिर कोशिकाएं जब भी आए तो दोस्तों आप समझ लीजिए कि आरबीसी की ही बात हो रही है। तो लाल रुधिर कोशिकाएं निर्मित होती हैं, लाल रुधिर कोशिकाएं निर्मित होती हैं तो किसमें निर्मित होती हैं? लाल रुधिर कोशिकाएं जो है यह किसमें निर्मित होती हैं? तो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर ए है अस्थि मज्जा में, ऑप्शन बी है यकृत में, ऑप्शन सी है वृक्क में एवं ऑप्शन नंबर डी है हृदय में। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है कि हमारा ऑप्शन नंबर ए सही है, अस्थि मज्जा में। लाल रुधिर कोश कणिकाएं जो होती हैं, लाल रुधिर कणिकाएं जो होती हैं वह निर्मित होती हैं तो वह जो है अस्थि मज्जा में निर्मित होती हैं लाल रुधिर कणिकाएं। दोस्तों सॉरी, हम यहाँ पर कोशिकाएं बोल रहे थे तो यह कणिकाएं हैं। लाल रुधिर कणिकाएं जो है वह अस्थि मज्जा में निर्मित होती हैं। I hope दोस्तों यह सभी प्रश्न आपको पसंद आए होंगे एवं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे channel GK with Prince YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे हमारी वीडियो की सभी नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलती रहें। धन्यवाद दोस्तों।